अस्सलाम वालेकुम, Nisha Ki Kainaat में आप सबका स्वागत है। तो गाइज़ मैंने कल जर्दा की रेसिपी अपलोड की थी और उसी दिन की ये भी रेसिपी है। मैं थोड़ा लेट अपलोड कर रही हूँ क्योंकि एडिटिंग में मेरे थोड़ी मिस्टेक हो गई थी और बहुत ज़्यादा मेरा फ़ोन भी मतलब यहाँ वहाँ बहुत सारे वीडियोस हो गए थे, तो सॉरी बोलती हूँ। और ये वीडियो आज आप लोग के लिए अपलोड कर रही हूँ जो मैंने उस दिन शूट किया था। तो आज मैं यहाँ पर बना रही हूँ मटन का सालन। तो ये हमारे गांव के स्टाइल में बना रही हूँ, ऐसे बनता था वहाँ पर। तो मैंने यहाँ पे तेल लिया है, कांदा उसमें वो कर लिया, फिर फ्राई कर लिया, फिर हरा मसाला लिया था उसको अच्छी तरीके से पीस लिया मैंने, हल्दी, मिर्ची, धनिया और गरम मसाला, फिर खड़े मसाले कुछ लिए हमने, एक दो तीन तीन टमाटर लिया हमने। उसके बाद जितने भी मसाले थे सब, हमारा कांदा हल्का लाल हो गया था तो हम इसमें जितना मटन लिए थे वो डाल देंगे और अच्छी तरीके से इसे फ्राई करेंगे नमक डालने के बाद थोड़े टाइम के लिए। उसके बाद इसमें हरा मसाला डालेंगे, जितने भी खड़े मसाले थे वो डालेंगे और जितने भी हमने हल्दी, मिर्ची, धनिया और गरम मसाला लिया था वो भी डाल देंगे हम। और उसके बाद हम इसे एक बार चलाएंगे अच्छी तरीके से टमाटर डाल के। मैंने थोड़ा सा पानी डाला, अगर आप नहीं भी डालते हो तो ऑप्शनल है वो, क्योंकि मुझे थोड़ा सालन जैसा करना है और भी मैं आगे जाके पानी डालूँगी, लेकिन फ़िलहाल मैंने अभी थोड़ा सा डाला है। चलाकर मैं सीटी लगा दूँगी इसे और पाँच सीटी आने के बाद मैं इसे ओपन करूँगी और उसके बाद मैं चेक करूँगी कि मतलब कितना हुआ है और फिर पानी डाल के वापस से सीटी लगाऊंगी, फिर मेरा सालन रेडी हो जाएगा। और मैंने यहाँ पे चावल बना रही हूँ मैं, तो इसके लिए मुझे यहाँ पे साजीरा डाला है मैंने चावल में, और लकड़ी डाला है और तेज़ पत्ता डाला है और फिर उसका लौंग डाले थे दो तीन, वो नीचे ही होगी। और फिर उसे एक बार चलाए, थोड़ा सा ऑयल डाले और फिर चावल बॉईल होने के लिए रख दिए। यहाँ पे हमारी सीटी अच्छी तरीके से आ चुकी है। तो मैंने आपको बोला था कि मैं पानी वानी ऐड कर दूँगी, तो मैंने कर दिया। चावल भी रेडी हो गया। सालन में मैंने वो ऐड किया है, अरवी बोलते हैं उसे, आप लोग क्या बोलते हैं ज़रूर बताएं। तो I hope आप लोग को मेरा आज का ये आज का ये देसी और अच्छा टेस्टी खाना आप लोग को पसंद आया होगा, सालन, चावल और dosti roti. तो अल्लाह हाफिज़।